हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको DEEP WATER के बारे में पढ़ाने जा रहा हूँ। DEEP WATER को विलियम डगलस ने विलियम डगलस ने लिखा है। विलियम डगलस अपने पानी के डर पर काबू करते हैं और वे किस तरह स्ट्रगल करते हैं और कैसे वो अंत में अपने पानी के डर पर काबू पाते हैं, इसी इस इन्हीं सब के बारे में इस चैप्टर में बताया गया है। तो आइए पढ़ते हैं। तो मैं समरी पढ़ने जा रहा हूँ। जब भी आप समरी पढ़ें तो जब आप इंग्लिश में पढ़ते हैं तो आप सीधा पढ़ें और सीधा पढ़ने के साथ साथ उसकी हिंदी मीनिंग को समझते हुए आप चलें। तो देखिए क्या कैसे पढ़ना है, देखते हैं। इन दिस स्टोरी, इन यानी में, दिस स्टोरी यानी इस कहानी में, द राइटर यानी लेखक, नरेट्स यानी सुनाता है, कथा सुनाता है, हाउ कैसे, ही ओवर केम, सेकेंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, कैसे उसने काबू पाया, हिज यानी अपने, फिर यानी डर पर, ऑफ यानी के, द DEEP WATER यानी गहरे पानी के डर पर कैसे काबू पाया। दिस फियर यह डर, हैड फिल्ड, हैड के बाद देखो थर्ड फॉर्म है, चुका था वाला, ये पास्ट परफेक्ट टेंस है। यह फियर यानी यह डर, हैड फिल्ड यानी भर चुका था, हिज माइंड उसके दिमाग में, ड्यू टू यानी की वजह से, सम यानी कुछ, चाइल्डहुड इंसिडेंट की वजह से, कुछ बचपन की घटनाओं की वजह से। द राइटर बिगिंस, बिगिंस शुरू करना, लेखक शुरू करता है, हिज स्टोरी अपनी कहानी, व्हेन यानी जब, ही वॉज थ्री जब वह, ही वॉज जब वह था, थ्री और या फोर इयर्स ओल्ड तीन या चार साल का। द राइटर नरेट्स लेखक नरेट करता है, कथा सुनाता है, एक, एक इंसिडेंट एक घटना सुनाता है, फ्रॉम यानी से, हिज चाइल्डहुड अपने बचपन से। ही वॉज वह था, देन तब, थ्री तीन और या फोर इयर्स ओल्ड चार साल का। हिज फादर उसके पिता, टेक की सेकेंड फॉर्म टुक है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, उसके पिता टुक यानी ले गए, हिम उसे, to the California sea beach पर, कैलिफोर्निया समुद्र बीच यानी तट पर। द चाइल्ड वॉज क्लाइंगिंग बच्चा चिपटा हुआ था, टू हिज फादर अपने पिता से, बट लेकिन ए स्ट्रॉन्ग वेव, ए यानी एक, स्ट्रॉन्ग यानी शक्तिशाली, वेव यानी लहर, केम सेकेंड फॉर्म है आई, एंड नॉक्ड और पटक दिया हिम उसे, डाउन नीचे। यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे सेकंड फॉर्म है तो एंड के बाद भी सेकंड फॉर्म ही आता है। अगर यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म होता तो यहाँ भी एंड के बाद भी फर्स्ट फॉर्म आता।
आगे है the water swept over swept यानी बह गया ओवर यानी के ऊपर से हिम उसके ऊपर से। जो पानी है स्वेप्ट यानी बह गया ओवर यानी के ऊपर से हिम उसके ऊपर से। इसी वजह से वो थोड़ा डर गया था और उसी के बाद से उसमें पानी का डर थोड़ा बहुत बैठने लग गया था या शुरू हो गया था। द राइटर्स हार्ट लेखक का दिल यानी विलियम डगलस का दिल वॉज फिल्ड यानी भर गया विद यानी से टेरर यानी आतंक से डर से। ही बिगेन उसने शुरू कर दिया टू हैव यानी करना ए टेरर एक आतंक या भय करना ऑफ़ Deep Water यानी गहरे पानी से। How ever हालाँकि ही डिसाइडेड सेकेंड फॉर्म है पास्ट इंडिफिनिट टेंस है, उसने निश्चय कर लिया टू लर्न यानी सीखने का टू स्विम को, तैराकी को। इसीलिए ही ज्वाइन सेकेंड फॉर्म है पास्ट इंडिफिनिट टेंस है, उसने ज्वाइन कर लिया ए लोकल यानी एक स्थानीय लोकल स्विमिंग पूल सीखने के लिए तैराकी को। He got second form get की गॉट है, ये भी पास्ट इंडिफिनिट टेंस है। उसने प्राप्त किए या पा लिए न्यू वाटर विंग्स नए पानी के विंग्स ये तैरने के लिए सप, सपोर्ट करता है ताकि कोई डूब ना सके इसलिए वाटर विंग्स को पहन करके तैरा जाता है। एंड स्टार्टेड और उसने शुरू कर दिया पैडलिंग यानी पाँव मारना पाँव हिलाना इन दी वाटर यानी पानी में इन दी मैनर यानी तरीके से ऑफ द अदर बॉयज़ यानी दूसरे लड़कों के को देख करके जैसे वो तैर रहे थे उन्हीं को देख करके उन्हीं के तरीके से वो भी उनको नकल कर रहा था उनको कॉपी कर रहा था उनकी तरह वो भी पैडल को पाँव को मार रहा था तैरने के लिए। बट लेकिन वन डे एक दिन एक टेरिबल एक भयानक थिंग यानी चीज हैपन यानी हो गई। द राइटर वॉज सिटिंग लेखक बैठा हुआ था एलोन अकेला ऑन दी साइड यानी साइड पर ऑफ यानी के द पुल के। ए बिग बॉय एक बड़ा सा लड़का सडनली अचानक केम सेकेंड फॉर्म है पास्ट इंडिफिनिट टेंस आया देयर वहाँ ही पिक्ड सेकेंड फॉर्म है। उसने उठाया, ये भी पास्ट इंडिफिनिट टेंस है, उसने उठाया द राइटर लेखक को अप यानी ऊपर एंड टॉस्ड और उछाल दिया हिम उसे इनटू यानी में द डीपर साइड यानी गहरे साइड पर, गहरे साइड पर ऑफ दी पुल पुल के गहरे साइड पर फेंक दिया। यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे सेकंड फॉर्म है तो इसीलिए एंड के बाद भी सेकंड फॉर्म आया हुआ है। आगे पढ़ते हैं। The writer went second form है, राइटर चला गया एट वंस यानी तुरंत टू दी बॉटम यानी निचले हिस्से पर ऑफ दी पुल पुल के निचले हिस्से पर वो चला गया यानी गहराई में चला गया। ही यूज्ड सेकेंड फॉर्म है पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, उसने यूज किया, उसने प्रयोग किया ऑल यानी सारे हिज स्ट्रेंथ अपनी सारी शक्ति का प्रयोग किया, इस्तेमाल किया। टू स्प्रिंग टू के बाद जब भी फर्स्ट फॉर्म आए उसका मतलब होता है ना ने ने के लिए यानी उछलने के लिए।
अपवर्ड्स यानी ऊपर की तरफ़ या ऊपर की ओर। ही केम सेकेंड फॉर्म है, यहाँ भी पास्ट इंडिफिनिट टेंस है, वह आया अप यानी ऊपर स्लोली यानी धीरे धीरे। He could see could का मतलब सकता था, सका, सके, सकी होता है। He could see वह देख सका या वह देख सकता था नथिंग कुछ नहीं बट वाटर केवल वाटर देख सकता था या देख सका। ही लॉस्ट his breath उसकी साँसें लॉस्ट हो गई यानी उखड़ गई। His lungs उसके फेफड़े एच्ड यानी दर्द कर रहे थे। He was getting dizzy dizzy का मतलब होता है चक्कर आना, और उसको चक्कर आ रहा था या उसका सिर चकरा रहा था। ही ट्राइड सेकेंड फॉर्म है पास्ट की पास्ट इंडिफिनिट टेंस है, उसने ट्राई की, उसने कोशिश की टू क्राई यानी चिल्लाने की इन फियर यानी डर में बट लेकिन नो साउंड केम कोई साउंड नहीं केम आया। He went second form है ही वेंट डाउन वह चला गया डाउन यानी नीचे थ्राइस यानी तीन बार वो नीचे गया। एंड थ्राइस तीनों बार ही ट्राइड उसने कोशिश की टू कम अप ऊपर आने की बट लेकिन ऑल his efforts सारे हिज यानी उसके एफर्ट्स यानी प्रयास फेल्ड यानी असफल हो गए। Then फिर ही स्टॉप क्योंकि उससे कुछ अब उसके जो एफर्ट्स थे, वो लग नहीं पा रहे थे, सही नहीं एफर्ट्स लग पा रहे थे, इसीलिए then फिर ही स्टॉप उसने बंद कर दिया, उसने रोक दिया ऑल यानी सारे हिज यानी अपने एफर्ट्स यानी प्रयास। आगे है। एक मिनट एक मिनट फ्रेंड्स, एक मिनट। आगे है ए ब्लैकनेस यानी एक कालापन या एक अंधेरापन स्वेप्ट ओवर यानी छा गया। Over the writer's brain over यानी के ऊपर राइटर्स ब्रेन यानी लेखक के ब्रेन के ऊपर, लेखक के दिमाग के ऊपर। It wiped out all fear इसने गायब कर दिया ऑल फियर सारा डर जो है उसको गायब कर दिया। देयर यानी वहाँ वॉज़ यानी था there was there यानी वहाँ वॉज़ यानी था। एक मिनट फ्रेंड्स आगे है there was no there was no more panic there was there was there यानी वहाँ वॉज़ यानी था नो मोर पैनिक मोर मतलब ज़्यादा, और ज़्यादा। There was there was no more panic वहाँ और ज़्यादा पैनिक वहाँ और ज़्यादा आतंक, वहाँ और ज़्यादा भय या डर नहीं रह गया था। ही बिगेन उसने शुरू कर दिया टू थिंक यानी सोचना। This is nice उसने कहा this is nice ये तो अच्छा है। टू गो जाना टू स्लीप यानी सो जाना। वो ऐसा इसलिए कहता है क्योंकि उसके सारे प्रयास जो हैं, वो सारे बेकार जा रहे थे, इसीलिए उसने अपने एफर्ट्स को रोक दिया था और वो ऑलमोस्ट बेहोश होने जा रहा था या बेहोश हो रहा था, इसीलिए वो ये सब कहता है कि ये तो अच्छा है, नाइस है टू गो स्लीप यानी सो जाना। देयर इज़ नो नीड वो कहता है देयर इज़ नो वहाँ अब नीड नहीं है, ज़रूरत नहीं है टू जंप यानी उछल कूद करने की। नाउ अब आई मस्ट गो मस्ट होता है ज़रूर, अब आई मस्ट गो अब मुझे ज़रूर जाना चाहिए टू स्लीप यानी सो जाना चाहिए। देन फिर एवरीथिंग यानी हर चीज़ ब्लैंक्ड आउट यानी गायब हो गई। गायब इसलिए हो गई थी क्योंकि वो ऑलमोस्ट बेहोश हो गया था या बेहोश सा हो रहा था, इसलिए वो ऐसा कहता है। देन फिर वो कहता है एवरीथिंग हर चीज़ ब्लैंक्ड आउट यानी गायब हो गई। आगे है बट लकली लेकिन सौभाग्य से he was taken out was के बाद देखो थर्ड फॉर्म है, ये पैसिव लाइन होती है। ही वॉज टेकन आउट यानी उसको बाहर ले जाया गया या उसको बाहर लाया गया एंड सेव्ड और बचा लिया गया फ्रॉम यानी से ड्रॉनिंग यानी डूबने से। द चैप चैप को बोलते हैं लड़ चैप को हम बॉय बोलते हैं। चैप का मतलब बॉय होता है। तो द चैप यानी वो जो लड़का था हु यानी जिसने हैड थ्रोन हैड के बाद देखो थर्ड फॉर्म है थर्ड फॉर्म है थ्रो की थ्रोन तो द चैप यानी लड़का हु हैड थ्रोन जिसने फेंका था हिम उसे इन यानी अंदर, यानी उस स्विमिंग पूल में वॉज सेइंग वो कह रहा था बट की, लेकिन I was only fooling fooling से मतलब यहाँ पे मजाक करने से कि आई वॉज ओनली फूलिंग कि मैं केवल ओनली यानी केवल फूलिंग यानी मजाक कर रहा था। सेवरल यानी कई आवर्स लेटर लेटर यानी बाद में सेवरल यानी कई कई घंटों के बाद, या आप मैनी आवर्स भी लिख सकते हैं। सेवरल आवर्स लेटर यानी कई घंटों के बाद the writer walked walked past walked यानी सेकंड फॉर्म है वॉक की पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। लेखक यानी राइटर वॉक्ड बैक यानी वापस जा पाया होम घर। ही वॉज वीक वह कमज़ोर महसूस कर रहा था एंड ट्रिबलिंग और कांप रहा था। ही कुड ईट कुड माने सका सके सकी होता है, वह खा सका नथिंग कुछ नहीं। दैट यानी उस नाइट यानी रात। फोर डेज यानी कई दिनों तक एक टेरिबल फियर एक भयानक फियर यानी डर फिल्ड यानी भर गया या आ गया हिज हार्ट उसके दिल में। ही नेवर होता है कभी नहीं वेंट सेकेंड फॉर्म है गो की सेकेंड फॉर्म वेंट है। ही नेवर वेंट वो कभी नहीं गया बैक वापस टू द पुल उस पुल पर।
आगे है। द राइटर विजिटेड लेखक ने विज़िट किया, घूमा सम यानी कुछ फ़ेमस यानी कुछ प्रसिद्ध फ़ेमस वाटर स्पॉट्स पर, पानी के स्थलों पर ऑफ़ यानी के हिज कंट्री अपने देश के। बट लेकिन when ever यानी जब कभी भी या जब भी ही वांटेड सेकेंड फॉर्म है पास्ट वांट की सेकेंड फॉर्म वांटेड है, जब कभी भी ही वांटेड वो चाहता था टू पुट टू के बाद जब भी फ़र्स्ट फॉर्म आए, उसका मतलब आप ना, ने ने के लिए निकालें तो आपको समझ में आ जाएगा कि उसकी हिंदी क्या निकल रही है। ही वांटेड वो चाहता था टू पुट यानी रखना या डालना his foot अपने पाँव इनटू देम यानी उनमें। मैं एक बार दोबारा पढ़ रहा हूँ। बट लेकिन when ever जब कभी भी ही वांटेड वो चाहता था टू पुट यानी रखना या डालना his foot अपने पाँव इनटू देम उनमें। कोमा का मतलब होता है तो his old fear उसका ओल्ड फियर उसका पुराना भय वुड कम यानी आ जाता था बैक यानी वापस टू हिम। एक बार दोबारा पढ़ रहा हूँ his old fear उसका पुराना भय वुड कम यानी वुड कम बैक यानी वापस आ जाता था टू हिम उसके पास। It spoil spoil होता है बर्बाद कर देना, बिगाड़ देना। इस चीज़ ने स्पॉइल कर दिया, बर्बाद कर दिया ऑल यानी सारी his Joy उसकी खुशियाँ ऑफ़ बोटिंग की एंड फिशिंग की। ऑफ़ यानी की, बोटिंग की एंड फिशिंग की। उसे बोटिंग करने का और फिशिंग करने का बड़ा शौक था। तो इस शौक को उसके डर ने बर्बाद कर दिया था, उसकी खुशियों को बर्बाद कर दिया था उस डर ने। तो इसीलिए उस डर की वजह से वो बोटिंग नहीं कर पा रहा था और फिशिंग नहीं कर पा रहा था। सो, इसीलिए द राइटर ने वंस अगेन यानी एक बार फिर डिसाइड किया, निश्चय किया टू लर्न सीखने का, टू स्विम को। आगे है, इसीलिए द राइटर ने एंगेज कर लिया। एंगेज का मतलब होता है लगा लेना या रख लिया, रख लेना या नियुक्त कर लेना या अपॉइंट भी लिख सकते हैं आप लोग कि लेखक ने एंगेज कर लिया, रख लिया ए वेरी एक्सपर्ट, बहुत ही एक्सपर्ट एंड एक्सपीरियंस्ड यानी अनुभवी इंस्ट्रक्टर यानी कोच या प्रशिक्षक जो तैराकी उसको सिखा सके। दिस इंस्ट्रक्टर, इस इंस्ट्रक्टर ने, इस प्रशिक्षक ने पुट यानी डाला in a lot of efforts यानी बहुत सारा एफर्ट डाला, एफर्ट डाला यानी बहुत सारा प्रयास किया विद द राइटर यानी लेखक के साथ, बड़ी मेहनत की इसका मतलब है। द राइटर ऑल्सो वर्क, लेखक ऑल्सो यानी भी, लेखक ने भी वर्क किया, वेरी हार्ड बहुत मेहनत की। बिट बाय बिट मतलब धीरे धीरे ही लॉस्ट उसने हटा दिया सम यानी कुछ ऑफ यानी का his old fear अपना थोड़ा बहुत पुराना भय उसने हटा दिया। एट लास्ट अंत में आफ्टर यानी के बाद मैनी मंथ्स यानी कई महीनों के बाद ऑफ यानी के हार्ड प्रैक्टिस यानी बड़ी बहुत ज़्यादा मुश्किल भरी प्रैक्टिस के बाद द इंस्ट्रक्टर ने सैड से की सेकंड फॉर्म सैड है पास्ट इंडिफिनिट टेंस है ये भी। इंस्ट्रक्टर ने सैड यानी कहा टू the writer लेखक को नाउ यानी अब you can swim तुम तैर सकते हो कैन मतलब सकता है नाउ यानी अब you can swim तुम तैर सकते हो। डाइव ऑफ़ यानी छलांग लगाओ एंड स्विम और स्विम करो, तैरो और तैर करके the length जो लंबाई को नापो ऑफ़ the पुल की। The writer was able to do it writer जो लेखक है वॉज़ एबल यानी कर पाया टू do it यानी इसको कर पाया। The instructor's job instructor की जॉब इंस्ट्रक्टर का काम वॉज़ फिनिश्ड यानी खत्म हो गया था। आगे है। नाउ अब द राइटर वुड ट्राई अब लेखक वुड ट्राई यानी कोशिश करता वुड के बाद जब भी फ़र्स्ट फॉर्म आए, उसका मतलब या तो गागेगी होगा या ताथा तेथे तीथी होगा। ये पुरानी हैबिट्स पुरानी आदतों के लिए भी आता है। तो यहाँ पे फ़िलहाल ताथा तेथे तीथी से मतलब है कि नाव यानी अब द राइटर वुड ट्राई यानी लेखक वुड ट्राई यानी लेखक कोशिश करता था टू स्विम यानी तैरने की एलोन अकेला इन सम रिवर्स यानी कुछ नदियों में एंड लेक्स और झीलों में। समटाइम्स कभी कभी लिटिल मेमोरीज यानी थोड़ी बहुत मेमोरीज यानी जो यादें हैं पुरानी उसकी ऑफ़ the old fear यानी जो पुराना डर होता था would come would come back यानी वापस आ जाता था बट लेकिन he would drive them out लेकिन वो उनको वुड ड्राइव देम आउट यानी उनको वो हटा देता था अपने दिमाग से ऑफ़ his mind अपने दिमाग से निकाल देता था एट वंस यानी तुरंत। एट लास्ट अंत में he was able to conquer conquer का मतलब होता है जीत लेना, काबू पा लेना। आप ओवरकम भी लिख सकते हैं यहाँ पर कि he was able to overcome कि वो काबू कर पाया ऑल यानी सारे फियर यानी डर पर ऑफ़ यानी के DEEP WATER गहरे पानी के सारे डर पर वो काबू कर पाया। He could swim could यानी सकता था होता है, वह स्विम कर सकता था माइल्स यानी मीलों तक अक्रॉस यानी के आर पार बिग रिवर्स बड़ी बड़ी रिवर बड़ी बड़ी नदियों और झीलों को के आर पार वो अब मीलों तक स्विम कर सकता था, तैर सकता था। आगे।